Theorem number 3, chapter number 16। आइए उसकी पहले स्टेटमेंट को समझते हैं। Theorem 3 Chapter 16 स्टेटमेंट। इस थ्योरम की जो स्टेटमेंट है वो इस तरह से है, triangles on the same base and same altitude are equal in area. इसमें तीन बातें उसने कही हैं स्टेटमेंट के अंदर। एक तो उसने कहा है कि ऐसी ट्राइंगल्स जिनकी बेस सेम हो, ये पहली बात है। दूसरी बात यह है कि उनके अल्टीट्यूड्स भी सेम हों, तो फिर क्या होगा? फिर तीसरी बात उसने कही है कि उनके जो एरियाज होंगे वो भी क्या होंगे, सेम होंगे। ये जो थ्योरम है ये ट्राइंगल्स के बारे में है। अच्छा, अब ट्राइंगल्स की बेस का सेम होना और अल्टीट्यूड्स का सेम होना ये शो करता है कि ये जो ट्राइंगल्स हैं ये दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं। तो जब दो ट्राइंगल्स होंगी, उनकी बेस भी सेम होगी, अल्टीट्यूड भी सेम होंगे, तो इसका मतलब होगा कि वो दो <clears throat> लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं, दोनों पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं। अब हम डायग्राम ड्रा करेंगे और फिर फर्दर मूव करेंगे। ये हमारे पास ए, बी, ये सी और ये एच है।
इस डायग्राम में हमारे पास दो पैरेलल लाइंस हैं, एक पी क्यू और एक एक्स वाई, और इनके इन बिटवीन दो ट्राइंगल्स लाई कर रही हैं। पहली ट्राइंगल है ए बी सी, दूसरी है ए बी एच। अब गौर किया जाए तो दोनों ट्राइंगल्स का जो बेस है वो सेम है। देखें किधर है ए बी सी, ये देखें ये ए बी और सी, इसकी जो बेस है वो ए बी है, ये वाली बेस है। अच्छा, अब ट्राइंगल है दूसरी ए बी एच, इसकी भी जो बेस है वो ए बी है, बेस सेम है, बेस हमारे पास सेम है। दो बातें गिवन की इसके अंदर आ गई हैं। पहली बात बेसिस सेम है, दूसरी बात हाइट्स सेम है। हाइट्स सेम कैसे हैं? क्योंकि ये दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं। जब दो ट्राइंगल्स दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई करती हैं, इसका मतलब ये होता है कि उनके जो अल्टीट्यूड्स हैं, उनकी जो हाइट्स हैं वो सेम हैं। अगर दो ट्राइंगल्स दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं तो इसका अल्टीमेट मतलब होगा कि उनकी हाइट्स सेम हैं। अगर दो ट्राइंगल्स की हाइट सेम है और उनके बेसिस भी सेम है तो वो दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई करेंगे। ये हमने एक कंसेप्चुअल वीडियो में डिस्कस किया था। अब हम बढ़ते हैं गिवन की तरफ। बहुत सिंपल है गिवन लिखना। Triangle A B C and triangle A B H having the same base and same altitudes because triangle ABC and triangle ABH are lying in between two parallel lines PQ and XY. So we can write PQ line is parallel to XY.
In other words, both triangles are having same altitudes, perpendicular distance. जो चीज़ें हमने ऑब्जर्व करनी हैं डायग्राम में से वो दो चीज़ें हैं गिवन के लिए। ये लाइन है पी क्यू और ये लाइन है एक्स वाई, ये दोनों हैं पैरेलल। और ट्राइंगल ए बी सी और ट्राइंगल ए बी एच, इन दोनों की जो बेस है वो सेम है और ये दोनों लाई कर रही हैं in between of two parallel lines. तो इसका अल्टीमेट मतलब ये हुआ कि इन दोनों के जो अल्टीट्यूड्स हैं या इन दोनों के जो हाइट्स हैं या इन दोनों का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो सेम है। इस चीज़ को हमने गिवन में लिख दिया तफसील के साथ। अब हम इसका टू प्रूव लिखेंगे। टू प्रूव बिल्कुल सिंपल सा है, हमने ये बात प्रूव करनी है कि दोनों ट्राइंगल्स के जो एरियाज हैं वो सेम हैं, वो इक्वल हैं। To prove both the triangles, triangle ABC and triangle ABH have the equal area. और हम इसको यूं लिख सकते हैं, area of triangle ABC is equal to area of triangle ABH। हम इसको यूं भी लिख सकते हैं। अगला स्टेप है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में हमने को इस तरह करना है, ये जो BC लाइन है, लाइन सेगमेंट BC, ये जो BC लाइन सेगमेंट है, इसके पैरेलल हमने यहां पर एक और लाइन सेगमेंट ड्रा किया जिसका नाम है AD। इस तरह AC के पैरेलल हमने यहां पर एक और लाइन सेगमेंट लिया BC के पैरेलल AD और AH के पैरेलल BG, ये हमने ड्रा किए।
A D is parallel to B C, हमने ए डी को पैरेलल बना दिया बी सी के, और इधर से B G is parallel to A H, ये हमने काम किया और पी क्यू को कट कर दिया पॉइंट डी और जी के ऊपर। प्रूफ के दो हिस्से होते हैं, स्टेटमेंट्स एंड रीजंस, तो इट्स बेटर कि हम उसको कॉलम की फॉर्म में लिख सकें। पहला जो स्टेटमेंट लिखेंगे, A B C D and A B G H, ये दोनों जो क्वाड्रिलेटरल्स हैं आर, ये दोनों पैरेललोग्राम्स हैं। Quadrilaterals having A B C D को देखें ज़रा, ए बी सी डी ये एक पैरेललोग्राम है। वजह ये है कि हमने खुद कंस्ट्रक्शन में ए डी को रखा है बी सी के पैरेलल, और ये बात हमें गिवन है कि C D is parallel to A B. किसी भी क्वाड्रिलेटरल में अगर अपोजिट साइड्स पैरेलल हो जाएं तो वो एक पैरेललोग्राम हो जाती है। इसको बता सकते हैं हम ब्रैकेट में, because of given and construction. हमने गिवन में हमें चीज़ें गिवन हैं, हमने जो चीज़ गिवन में देखी वो ये है कि दो लाइंस जो हैं वो पैरेलल हैं, और कंस्ट्रक्शन में हमने खुद डायग्राम्स को इस तरह से मॉडिफाई किया कि ये दोनों जो क्वाड्रिलेटरल्स हैं वो पैरेललोग्राम में ट्रांसफॉर्म हो गई। अब जो नेक्स्ट हमारे पास आर्गूमेंट होगा वो इस तरह से होगा, this implies area of parallelogram A B C D. A B C D का जो एरिया है वो इक्वल होना चाहिए Area of parallelogram A B G H, इसकी रीज़न क्या होगी? डायग्राम को देखें, डायग्राम में ये पी क्यू एक लाइन है और एक्स वाई एक लाइन है, तो ये जो फैक्ट है ये हम यहाँ लिख सकते हैं, P Q line is parallel to X Y. ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं और ये देखें, ये पैरेललोग्राम देखें ए बी सी डी, ये वाली जो पैरेललोग्राम है एक साइड उसकी डॉटेड है और एक रेड है, और यहाँ पर ये साइड जो है डी सी लाइन सेगमेंट और ए बी। दूसरी जो पैरेललोग्राम है उसको भी देखें A B G H, A B G H, ये देखें इसकी एक ये वाली डॉटेड लाइन है, साइड है इसकी, और एक ए एच है और एच जी है और ए बी है। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात है वो दोनों जो पैरेललोग्राम्स हैं उनकी बेसिस सेम है और ये दोनों पैरेललोग्राम्स दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं। बेसिस भी सेम है, इसका मतलब हुआ अल्टीट्यूड्स भी सेम हैं because of two parallel lines P Q and X Y. हमने एक थ्योरम में ये बात प्रूव की थी कि अगर हमारे पास दो पैरेललोग्राम्स हैं और वो दो पैरेलल लाइंस के इन बिटवीन लाई कर रही हैं और उनके बेसिस अगर सेम हैं तो उनके जो अल्टीट्यूड्स होंगे वो भी सेम होंगे। अगर दो पैरेललोग्राम्स के बेसिस भी सेम हो जाएं और अल्टीट्यूड्स भी सेम हो जाएं तो उनके एरियाज भी क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो यही बात हमने यहां पर अप्लाई की। इन दोनों पैरेललोग्राम्स के बेसिस सेम है, हाइट्स भी सेम है, लिहाजा इनके एरियाज भी सेम होंगे। तो ये बात हमने यहां पर लिख दी। अब हम डिवाइड करेंगे दोनों साइड्स पर, इधर भी डिवाइड कर दें और उधर भी डिवाइड कर दें। One over two area of parallelogram A B C D is equal to, इधर भी डिवाइड कर दें, one over two area of A B G H. इधर भी हमने टू से डिवाइड कर दिया, इधर भी टू से डिवाइड कर दिया। Divide with two on both sides. इसको भी और इसको भी दोनों तरफ टू से डिवाइड कर दिया। अब होगा ये, जब डिवाइड करेंगे तो इसका मतलब ये होगा area of triangle A B C is equal to area of triangle A B H. यहां रीजन देंगे because area of triangle is equal to half of the area of parallelogram. ये है पैरेललोग्राम ए बी सी डी, बाकी छोड़ दें, इस पे फोकस करें। इसका एरिया है और इसका जो हाफ है, ये दो ट्राइंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं, इक्वल ट्राइंगल्स में, उनको प्रूफ कर सकते हैं कि दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं। वैसे भी फैक्ट है कि जब पैरेललोग्राम के अंदर दो ट्राइंगल्स बनती हैं, इक्वल ट्राइंगल्स हैं, तो उन दोनों के एरिया सेम होते हैं। ए सी डी एक ट्राइंगल बन रही है, दूसरी है ए बी सी। तो यहाँ पर इस अगर पैरेललोग्राम को मैं हाफ करूँगा तो मतलब ये होगा कि इसका एरिया आ जाएगा ए बी सी का, और इधर से इसको छोड़ दिया जाए अगर, तो ये हमारे पास पैरेललोग्राम है ए बी जी एच, इसका जो एरिया है अगर उसको हाफ कर दिया जाए तो ये ट्राइंगल का एरिया आ जाएगा ए बी एच का। तो ये बात हमने यहाँ पर लिख दी। तो इस तरह से हमारा रिजल्ट प्रूव हो गया। तो हमने स्टेप बाय स्टेप इस थ्योरम को प्रूव कर लिया। Thank you.